नमस्कार। दरअसल ये परिसीमन वाला जो मामला नया शुरू हुआ है, इसको लेकर मैं पिछले सप्ताह ही स्पेशल शो करना चाहता था, लेकिन आप जानते हैं कि पिछले सप्ताह इतनी सारी खबरें हो गई, parliament का विशेष सेशन था, रमेश बिधूड़ी प्रकरण हो गया, इन सबको लेकर रविवार स्पेशल नहीं हो पाया। लेकिन इसके आंकड़े मैंने काफ़ी जुटा लिए थे और ख़ासतौर से जब से महिला आरक्षण बिल पास हुआ है उसके बाद से परिसीमन की प्रासंगिकता और भी ज़्यादा बढ़ गई है, इसकी वैल्यू और भी बढ़ गई है। राहुल गांधी ने तो parliament में दूसरी तरह के सवाल उठाने शुरू कर दिए थे कि साहब OBC अफसर ज़्यादा नहीं हैं, उस बारे में मैं एक छोटी सी बात आपको जरूर बताऊंगा, फिर परिसीमन मुद्दे पर विस्तार से चर्चा करेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये एक आइडिया दिया जाए कि परिसीमन किस तरीके से होने जा रहा है, हमारी parliament की स्ट्रेंथ क्या होगी, किस आधार पर होगी और जो महिला आरक्षण है उसके तहत नए परिसीमन में कितनी सीटें महिलाओं को मिलेंगी, इस पर हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं धन्यवाद देता, देना चाहता हूं जिनका कमेंट आया है, श्री पीएल का। श्री पीएल जी ने लिखा है कि परिसीमन पर सबसे पहले वीडियो काफी समय पहले भी आपका ही आया था। मैं इसके लिए हाथ जोड़कर आपका धन्यवाद देता हूं। मुझे याद है मैंने लगभग दो तीन साल पहले इसका वीडियो बनाया था जिसमें सेंट्रल विस्टा का प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, नई parliament बननी शुरू हुई थी। तो मैंने बताया था कि नई parliament में 888 लोकसभा सांसदों के बैठने की व्यवस्था की जा रही है और आने वाले समय में देश के सांसदों की संख्या बढ़ने जा रही है और नए परिसीमन के बाद ये होने जा रहा है। इस पर मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। इसलिए मुझे मजा आता है कि जब मेरे ऐसे ऐसे दर्शक पुरानी बातें याद रखते हैं और वो जानते हैं कि मैंने किस तरीके से क्या-क्या चीजें बताई थी। मैं कोशिश करूंगा उस वीडियो को ढूंढकर अपने चैनल की जो कम्युनिटी है उसमें शेयर भी करूं। हाँ, मैं बता रहा था कि जो भी parliament का विशेष सेशन हुआ था उसमें राहुल गांधी ने एक बड़ा तीर मारने की कोशिश की थी। उन्हें सिविल सोसाइटी वाले जो हैं, जॉर्ज सोरोस की फंडिंग से जो चलते हैं, योगेंद्र यादव जैसे लोग जिसमें शामिल हैं, इन्होंने एक कागज का टुकड़ा उनको थमा दिया और कह दिया कि देखिए इस समय जितने भी सेक्रेटरी हैं, नब्बे के करीब सेक्रेटरी हैं और इनमें से एक भी OBC नहीं है, शायद ये एक दो है OBC है, मैं भूल गया हूं उस बात को, और आपको ये parliament में बात उठानी चाहिए। और राहुल गांधी ने जाकर वो पर्चा लहरा दिया।
राहुल गांधी दरअसल इस समय, congress इस समय जो विपक्षी दलों की पिच है और खासतौर से उन विपक्षी दलों की जो कभी congress के वोट बैंक को तोड़कर ही बड़े बने हैं, नीतीश की पार्टी, लालू की पार्टी, उड़ीसा की पार्टी या साउथ की कोई भी अन्य पार्टी हो, जो भी हैं, एक समय ये सब या तो congress से जुड़ी रही हैं, इनके गठबंधन में रही है या इनमें से निकली हुई पार्टियाँ हैं। ये सब आज OBC की बात कर रही हैं क्योंकि इनकी तो राजनीति ही OBC पे चली है। मंडल कमीशन के बाद इनकी तो राजनीति इसी पे चली। भारतीय जनता पार्टी ने तो अपनी राह पकड़ ली थी राम मंदिर वाली, लेकिन OBC के गर्भ से ये कई पार्टियाँ निकली हुई थी। तो इन सभी पार्टियों की लाइन को पकड़ लिया है राहुल गांधी ने। अब वो नीतीश कुमार के कहे पर या लालू प्रसाद यादव के कहे पर या सिविल सोसाइटी में जो योगेंद्र यादव जैसे कुंठित लोग हैं, जो हमेशा से चुनाव लड़ना चाहते हैं, कभी आज तक चुनाव लड़ नहीं पाए, उन्हें किसी ने टिकट ही नहीं दिया, वो उनको भड़काते रहते हैं और उनके सामने इस तरह के तथ्य लेकर आते रहते हैं और राहुल गांधी बड़ी आसानी से मूर्ख बन जाते हैं। राहुल गांधी ने एक बात कह दी बिना किसी तथ्य की जानकारी के parliament में कि साहब इतने OBC सचिव हैं, वो इतने सचिव हैं नब्बे, उनमें से एक भी OBC नहीं है। अब उन्हें कौन समझाए कि 93 में मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू हुई और 95 में आईएएस अधिकारियों का पहला बैच निकला। किसी आईएएस अधिकारी से पूछिए, 95 में जो आईएएस अधिकारियों का पहला बैच निकला, उसके अधिकारी, उसमें जो OBC कैटेगरी के लड़के पास आउट हुए, जो मेरिट में आए या आईएएस अफसर बने, वो अभी तक उतने प्रमोशन पाकर अभी वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाए हैं, क्योंकि ऑलरेडी अभी सीनियर ऑफिसर्स उनके रिटायर नहीं हुए हैं जो 95 से पहले के बैचेस के हैं। तो सेक्रेटरी वो बनेंगे कि या जो बाद में आएँगे वो बनेंगे। फिर दूसरा, OBC वाला क्या होता है कि OBC में अगर आपको छह साल तक अटेम्प्ट है यूपीएससी का एग्जाम देने के लिए, तो आप छह साल तक कोशिश करते रहते हैं, तो आप सर्विस में लेट आते हैं। लेट आते हैं तो आपकी सर्विस का ड्यूरेशन कम हो जाता है और आपको, आप ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल तक पहुँच पाते हैं, तो आप सेक्रेटरी लेवल तक पहुँच ही नहीं पाते। लेकिन राहुल गांधी को ये बातें कौन समझाए। लेकिन इसमें एक बड़ी दिलचस्प चीज दोस्तों मेरे हाथ लगी, और ये हाथ मुझे ये लगी कि टाइम्स ऑफ इंडिया के पत्रकार हैं अखिलेश सिंह, उन्होंने अभी तीन चार दिन पहले एक स्टोरी छापी और उसमें उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि इस समय जिन राज्यों में BJP की सरकारें नहीं हैं वहाँ पर OBC अधिकारियों की स्थिति सेंटर से भी बुरी है। कहीं पर भी OBC अधिकारी सुप्रीम पोस्ट पर नहीं है। इसके अलावा उन्होंने रिकॉर्ड बताया कि पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, मनमोहन सिंह, इन सब के समय में प्रिंसिपल और प्राइवेट सचिवों का जो विवरण है, मैं आपको टेबल दिखाता हूं, बड़ी दिलचस्प टेबल है। मैंने सोचा कि इस मामले में आज उसका जिक्र जरूर किया जाए। उन्होंने साफ तौर पर बताया कि किसके समय में कितने सारे कौन कौन सचिव रहे हैं, क्या इनमें कोई OBC आपको नजर आता है? जवाहरलाल नेहरू के समय जो है हीरू भाई पटेल रहे, इंदिरा गांधी के समय आप देख सकते हैं कि एल के झा रहे, पी एन हक्सर रहे, पी एन धार रहे, पी सी अलेक्जेंडर रहे, राजीव गांधी के समय भी पी सी अलेक्जेंडर रहे, सरला ग्रेवाल रही, बीजी गणेश रहे, मनमोहन सिंह के समय टी के एन अय्यर रहे, पुलक चटर्जी रहे। तो आप समझ लीजिए कि कौन सा इनमें था जो OBC था। आज राहुल गांधी को याद आ रही है OBC की कहानी, आप इस टेबल को देख सकते हैं। और अमित शाह ने इसका parliament में जवाब भी दिया। उन्होंने कहा कि देखिए सचिव जो है सर, सरकार नहीं चलाते, देश को जो है सरकार चलाती है जो जनता द्वारा चुनी गई है। और ये सारी बातें मैं आपको बता ही चुका हूं कि किस तरह की बातें वो सिविल सोसाइटी के लोगों के कहने में, बहकावे में आकर parliament में कह रहे हैं। अब मुख्य मुद्दे पर आते हैं, जो परिसीमन मामला है। परिसीमन मामला इस समय इसलिए भी जरा महत्वपूर्ण हो गया है, इस पर बहस इसलिए भी हो रही है क्योंकि सरकार ने कहा है कि महिला आरक्षण बिल जो पास हुआ है, बिल नहीं कहना चाहिए, कानून कहा जाना चाहिए, क्योंकि कल परसों इस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सिग्नेचर कर दिए और ये अब कानून का दर्जा ले चुका है और आगे की आगे की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। देखिए, इसमें दो महत्वपूर्ण चीजें हैं, महिला आरक्षण बिल और परिसीमन वाला जो मामला है। लोकसभा और विधानसभा सीटों की संख्या बढ़ेगी, पहली बात। दूसरा, इसमें पुरुष सांसदों और विधायकों की संख्या का जो ज्यादा है उस पर असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि देखिए अगर अब आरक्षण दिया जाता तो सीटें अलग तरीके से होती। जैसे कि अगर मैं अभी की बात करूं, अभी वर्तमान लोकसभा सीटों की मैं अगर बात करूं तो इस समय 545 में से अगर 33% सीटें रिजर्व की जाती तो एक सौ बयासी सीटें, 182 सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होती और 363 पुरुषों के लिए बचती। समझ रहे हैं ना आप? और इस समय parliament में चार सौ सड़सठ यानी कि 467 पुरुष सांसद हैं, तो आप समझ सकते हैं कि तीन सौ तिरसठ पुरुष सांसद के लिए सीट बचती और चार सौ सड़सठ पुरुष सांसद हैं, तो यानी कि लगभग 104 जो पुरुष सांसद हैं उनको तिलांजलि देनी पड़ती अपने इस लालच को कि मैं चुनाव लड़ूं, उनकी जगह किसी महिला को टिकट देना पड़ता। तो निश्चित रूप से असहज स्थिति होती, और ये असहज स्थिति सरकार के लिए भी होती, भारतीय जनता पार्टी के लिए तो ये असहज सबसे ज्यादा होती, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास तो इस समय 303 सांसद हैं और उन्हें अगर थर्टी थर्टी थ्री परसेंट अपने सांसदों को टिकट देने हों तो वो लगभग 100 महिलाओं को टिकट देने पड़ेंगे इनमें से। हालांकि इन इनमें से नहीं, उन्हें टोटल में देना है, लेकिन फिर भी एक बात है, पाँच सौ, पाँच सौ पैंतालीस में से देना है, लेकिन फिर भी ज्यादातर इनमें से टिकट महिलाओं के टिकट देने के लिए पुरुषों के टिकट काटने पड़ेंगे। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। इसलिए congress बिना वजह से कह रहे हैं, विपक्षी दल भी कहने लगे हैं कि इसी को अभी से लागू किया जाए, इसको अभी से लागू किया, जबकि इसको अभी लागू करने की कोई व्यवहारिकता है नहीं। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात, प्रत्येक जनगणना के बाद परिसीमन होना आवश्यक है, ये हमारे संविधान में लिखा हुआ है। लेकिन 50 साल से, 71 से इसे संविधान संशोधन करके बार बार फ्रीज किया जा रहा है और नया परिसीमन नहीं होने दिया जा रहा है। मोदी सरकार ये ऐतिहासिक काम भी करना चाहती है, जैसे कि नई parliament बना दी, 370 हटा दी और भी कई ऐसे बड़े काम कर दिए। तो मोदी सरकार ने इसका क्रमबद्ध काम शुरू किया। उन्होंने कहा कि अगर हम सीटें बढ़ाएँगे तो बड़ी parliament चाहिए, बैठने के लिए लोग चाहिए, तो इसलिए दो साल के भीतर नई parliament बनाई गई। और नई parliament में आप जानते हैं कि आठ सौ अट्ठासी, eight hundred and eighty eight जो लोकसभा सांसद हैं उनके बैठने की व्यवस्था की गई है। तो इसी वजह से BJP की जो प्लानिंग है वो बिल्कुल सही तरीके से चल रही है। अब एक और बहुत महत्वपूर्ण मैं आपको तालिका दिखाऊँगा, उसमें आप कुछ चीजें समझेंगे और आपको समझ में आएगी कि मैं क्या चीजें आपको बताना चाह रहा हूँ। देखिए, एक ये तालिका है, इसको जरा गौर से देखिए। इस तालिका में आपको क्या दिख रहा है? कुछ प्रमुख राज्य मैंने चुने हैं जो बड़े-बड़े राज्य हैं, उनमें कितनी करंट वर्तमान में कितनी लोकसभा सीटें हैं वो मैंने बताई हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश में पिचासी, बिहार में 54, राजस्थान में 25, तमिलनाडु में 39, केरला में 20। फिर मैंने इसमें दिखा है कि अगर जनसंख्या के हिसाब पर इन राज्यों की जो पॉपुलेशन है उसके आधार पर जो बैठती है प्रोजेक्टेड पॉपुलेशन, वो मैंने दिखाई है इसमें। और फिर जो आधार अब तक रहा है, जैसे कि 1977 की लोकसभा में प्रत्येक सांसद दस लाख ग्यारह हजार लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहा था, और अगर नए परिसीमन में यही आधार बनाया गया तो लोकसभा सांसदों की संख्या चौदह सौ, one thousand and four hundred तक भी बढ़ सकती है। लेकिन नई संसद में आठ सौ अट्ठासी सांसदों की सीट बैठने की व्यवस्था की गई है। इसका मतलब सरकार ने इसको लेकर भी अपना गणित बना दिया है। जैसे कि अगर 10 लाख की, 10 लाख की आबादी पर उत्तर प्रदेश में वर्तमान में सीट बनाई जाए तो 250 सीटें बन जाएँगी। बिहार में 169, कॉलम नंबर 3 देखिए, और राजस्थान में 82 हो जाएँगी, तमिलनाडु में 76 हो जाएँगी, केरला में 36 हो जाएँगी। और अगर 15 लाख का रेशो बनाया जाए कि साहब 15 लाख की आबादी पर एक लोकसभा सीट होगी, तो उत्तर प्रदेश में 168, बिहार में 114, राजस्थान में 55, तमिलनाडु में 52, केरला में 24 सीटें हो जाएँगी। और अगर 20 लाख की आबादी पर एक लोकसभा सीट बनाई जाती है, ये तय किया जाता है मानदंड, तो इसमें आप समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में 126, बिहार में 85, राजस्थान में 41, तमिलनाडु में 39 और केरला में 18 सीटें हो जाएँगी, यानी कि लोकसभा सीटों की संख्या 707 होगी। तो मुझे लग रहा है कि रेशियो वाला जो आखिरी वाला आंकड़ा है 20 लाख की आबादी वाला, वो ही इसमें होता हुआ नजर आएगा। 707 या साढ़े सात सौ के आसपास इस तरह का आंकड़ा बनता हुआ नजर आ रहा है। तो इसमें नए परिसीमन में अगर एक मोटा मोटा अनुमान ये लगाया जा रहा है कि अगर इतनी आबादी देश की होगी और ये 20 लाख से अधिक सीटों वाला आंकड़ा अगर बनाया जाएगा, 20 लाख की आबादी वाला, तो देश में 770 लोकसभा के सांसद होंगे, जिसमें से 33 परसेंट के हिसाब से दो सौ सत्तावन, टू फिफ्टी सेवन महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी और 513 पुरुषों के लिए बचेगी। तो यानी कि अब 513 पुरुषों के लिए सीटें मिल जाएंगी नए परिसीमन के बाद, लेकिन अगर पुराने परिसीमन में ये करते तो तीन सीटें ही पुरुषों के लिए बच रही थी। अब 513 सीटें हो जाएंगी नए परिसीमन के बाद, तो किसी को भी दिक्कत नहीं होगी। और इसमें मैं बताता हूं आपको कि अगर वर्तमान परिस्थितियों में ही ये परिसीमन लागू करती सरकार, तो सबसे ज्यादा दिक्कत में ये जो परिवारवादी पार्टियां हैं, ये जो महिला आरक्षण को लेकर आज तक अटकाती रही हैं और जो वंशवादी पार्टियां हैं, सबसे ज्यादा परेशानी इन्हीं को होने वाली थी। और देखिए, parliament के भीतर जो डीएमके की महिला सांसद हैं कनिमोझी, उनका बयान मैं पढ़ रहा था, उन्होंने बहस के दौरान ये कहा था, और उन्होंने तो ये कहा था कि आपने ये जो महिला आरक्षण बिल लाए हैं, ये हमारे सिर पर तलवार लटक रही है और दक्षिण के राज्यों का प्रतिनिधित्व इसमें नए परिसीमन के बाद अगर होता है तो कम होने की पूरी पूरी उम्मीद है, जो कि निश्चित रूप से नजर भी आ रहा है। देखिए, विपक्षी दल अगर परिसीमन का विरोध करेंगे, BJP ने इसमें दांव खेला है। BJP अगर विपक्षी दल नए परिसीमन का विरोध करेंगे तो यह कहा जाएगा, BJP ये कह सकती है कि देखिए महिला आरक्षण का विरोध भारतीय जनता पार्टी के ये जो विरोधी दल हैं भाजपा को रोकने के लिए महिलाओं का आरक्षण रोकना चाहते हैं। तो एक बात BJP के पास ये कहने के लिए होगी। कपिल सिब्बल का एक बयान आपको याद होगा, कपिल सिब्बल ने यह कहा था और वो हंसी हंसी में ही, मजाक मजाक में ही वो पता नहीं क्या कह गए। कपिल सिब्बल ने यह कहा था महिला आरक्षण बिल के समय कि अगर दो हज़ार उनतीस, क्योंकि इस चुनाव में तो होना नहीं है, BJP का टारगेट है कि अगले लोकसभा चुनाव में इसको लागू किया जाए, उससे पहले परिसीमन हो जाए, देश की जनगणना कर ली जाए, परिसीमन हो जाए और फिर इसको लागू किया जाए। उन्होंने कहा है कि अमित शाह और narendra modi ये लिखकर गारंटी दें, कपिल सिब्बल का कहना है कि अगर दो हज़ार उनतीस में हम इसे लागू नहीं कर पाए तो हम इस्तीफा दे देंगे प्रधानमंत्री पद से और गृह मंत्री पद से। यानी कि कपिल सिब्बल ने यह मान लिया है कि आने वाले समय में प्रधानमंत्री फिर से मोदी ही बनने जा रहे हैं और गृह मंत्री अमित शाह ही बनने जा रहे हैं। ये बड़ी एक फैक्चुअल सी बात बता रहा हूं मैं, बड़ी फैक्ट सी बात है। आप लोग भी अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। देखिए बहुत से लोग जुड़ रहे हैं, हजार के करीब लोग जुड़ गए हैं LIVE. आप लोग अगर कोई क्वेश्चन है तो आप जरूर पूछ सकते हैं। इसे मैं कुछ क्वेश्चंस की जवाब देने की कोशिश करूंगा आखिर में। तो ये चिंताएं इनकी बढ़ रही है और ये बस अपनी कहानी लेकर चले गए हैं। अभी आपको मैं एक और तालिका दोस्तों दिखाता हूं, जरा इसे गौर से देखिएगा। ये जो तालिकाएं मैंने आपको दिखाई हैं, ये मैंने पिछले कुछ जो लोकसभा चुनाव हुए हैं 2019 से पहले के, उनके आंकड़े आपको यहाँ दिखाने की कोशिश की है। इससे आपको बहुत चीजें स्पष्ट होंगी। खासतौर से जिन चार पाँच स्टेट्स की मैं बात कर रहा हूँ, उन स्टेट्स के आंकड़े मैंने इसमें दिखाए हैं कि 1989 में किस राज्य में किसने कितनी सीटें जीती थी, 1991 में, 1996, 2004 और 2014 में किसकी कितनी सीटें थी। देखिए, उत्तर प्रदेश में पिचासी लोकसभा सीटें हैं। 1989 में जब वीपी सिंह की सरकार बनी थी तो यहाँ पर जनता दल की 54 सीटें आई थी, congress 15 पर सिमट गई थी। और देखिए, congress उसके बाद से गायब हो गई है। congress की हालत इतनी खराब हुई है कि बस कुछ पूछिए मत। congress को लग रहा है कि वो पूरी तरीके से इसके बाद, नई परिसीमन के बाद तो बर्बाद ही हो जाएगी। congress सबसे ज्यादा परेशान इसलिए कि राम मंदिर आंदोलन ने उनके अपर कास्ट वोट, ब्राह्मण ये सब छीन लिए। मंडल आयोग ने उनकी जो मिडिल क्लास OBC कैटेगरी थी वो वोट उनका छीन लिया। और आप समझ लीजिए कि जब एकीकृत उत्तर प्रदेश था उस समय congress में यहाँ की कभी 51 सीटें हुआ करती थी, और 1991 में देखिए राम मंदिर लहर के बाद BJP की 51 सीटें यहाँ पर निकल कर आई थी। एकदम से उत्तर प्रदेश में किस तरीके से शिफ्ट हुआ था, जबकि उत्तर प्रदेश में उस समय उत्तराखंड भी हुआ करता था और नारायण दत्त तिवारी जैसे लोगों का बड़ा प्रभाव हुआ करता था। बिहार और झारखंड में 30 सीटें हुआ करती थी कभी congress की, जब बिहार और झारखंड एक थे। लेकिन आप इन पाँच परिणामों में जरा देखिए, 89, 91, 96, 2004, 2014, आपको बिहार में कहीं congress नजर आ रही है क्या? सुपड़ा साफ है, बिल्कुल एकदम क्लीन हो गई है। केवल राजस्थान में 1991 में congress की 13 सीटें नजर आ रही हैं, केरल में 13 सीटें नजर आ रही हैं, बाकी सब जगह सुपड़ा साफ है। और इस समय बड़ी बात क्या करूँ, 2019 में जो बावन लोकसभा सीटें, 52 लोकसभा सीटें congress ने जीती, उनमें से 15 केरल से और 8 तमिलनाडु से थी। यानी कि केवल congress अब साउथ की स्टेट्स में ही सिमट कर रह गई। तो इसमें दिक्कत क्या हो रही है सबको? इसमें दिक्कत ये हो रही है, सबको ये लग रहा है कि अगर आबादी के हिसाब से सीटें बनेंगी तो निश्चित रूप से दक्षिण भारत के राज्यों में आबादी कम है, और ये जो राज्य मैंने आपको दिखाए हैं प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और आंध्र मध्य प्रदेश, इन सब राज्यों में निश्चित रूप से आबादी के हिसाब से अगर सीटें बनेंगी तो उनकी स्थिति मजबूत होगी, मजबूत होगी। 2004 में congress को 145 सीटें मिली थी और उस समय उनमें से 29 सीटें इनकी आंध्र प्रदेश से आई थी। 2009 में भी इन्हें 33 सीटें आंध्र प्रदेश से मिली थी। ये बात और है कि जगन मोहन रेड्डी का उदय हुआ, उन्होंने वाईएसआरसीपी congress बनाई और congress का ही सुपड़ा उन्होंने राज्य से साफ कर दिया।
इस तालिका को मैं इसलिए रोक कर रख रहा हूं स्क्रीन पर कि आप जरा देखें कि congress कहां थी और कहां पहुंच गई, और आने वाले समय में जो स्थितियां बन सकती हैं वो एक बार फिर मैं आपको ये सूची दिखा रहा हूं कि नई लोकसभा का जो स्वरूप है कुछ ऐसा हो सकता है। हो सकता है कि उत्तर प्रदेश से 85 के बजाय 126 या 125 सांसद आपको मिलें, बिहार से 54 की बजाय आप देखें 85 मिलें। ये सब चीजें आपको स्पष्ट रूप से बड़ी ही चेंज नजर आ रही हैं, बड़ी ही बदलती हुई नजर आ रही हैं और सारा सिनेरियो एकदम से बिल्कुल अलग होता हुआ नजर आ रहा है। ये बहुत एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट है। और इसमें सूची में थोड़ी सी गड़बड़ मुझे एक चीज़ ये नज़र आ रही है कि इसमें बिहार की 54 लिख दी गई है जबकि वहाँ पर 40 हैं, तो ये इसमें गड़बड़ आंकड़ा दिया गया है मुझे लगता है। और ये तालिका हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस ने भी प्रकाशित की है, उसी से मैंने ये उठाई भी है, जिसमें उन्होंने काफ़ी चीज़ें स्पष्ट करने की कोशिश की है। तो ये सारा सिनेरियो आप देख सकते हैं और मुझे लगता है कि इसमें बिहार में झारखंड भी इंक्लूड शायद इन्होंने कर दिया है, इसी वजह से ये इस तरह का स्वरूप इसका नजर आ रहा है। देखिए, इस आंकड़ों की बात नहीं कर रहा हूं मैं, नहीं मान मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये ऐसा ही होने जा रहा है या परिसीमन के बाद बिल्कुल ऐसा ही परिदृश्य होगा, लेकिन ये सही है कि भारतीय जनता पार्टी ने हिंदी बेल्ट को पूरी तरह से डोमिनेट किया है। जो हिंदी भाषी राज्य हैं नॉर्थ के या मध्य भारत के, उन सब में BJP की सरकारें रही हैं, सब जगह लोकसभा चुनाव में उन्होंने शानदार सफलताएं हासिल की हैं। इवन बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, जहां पर उनकी कोई स्थिति नहीं थी, वहां पर भी आज पार्टी नंबर वन बनने की स्थिति में है। असम में तो वो अपराजय नजर आ रही है, त्रिपुरा में तो वो अपराजय नजर आ रही है, पश्चिम बंगाल में शून्य से 18 लोकसभा सीटों पर पहुंच गई है, विधानसभा चुनाव में बिहार में नंबर वन हो गई है भारतीय जनता पार्टी। तो नॉर्थ ईस्ट में या फिर ईस्ट इलाके में भाजपा ने जिस तरीके से अपने आप को फैलाया है, congress के लिए चिंतित होना स्वाभाविक है। और उन्हें यह लग रहा है साउथ के जो स्टेट्स हैं, जैसे कि साउथ की अगर सरकारों की मैं अगर वहाँ की बात करूँ तो तमिलनाडु को सबसे बड़ी चिंता सता रही है कि अगर यहाँ सीटें बढ़ेंगी, आबादी के हिसाब से बनेंगी तो केंद्र में रिप्रेजेंटेशन साउथ का कम हो जाएगा। लेकिन वो ये भूल रहे हैं कि साउथ से तो आज तक पीवी नरसिम्हा राव और देवगौड़ा के अलावा कोई प्राइम मिनिस्टर बना ही नहीं है। साउथ का रिप्रेजेंटेशन तो पहले भी केंद्र में कम ही रहा है हमेशा से, और ये सब चीज़ भी है। वहाँ छोटे स्टेट्स हैं तो उनका रिप्रेजेंटेशन कम होगा, उत्तर प्रदेश बड़ा स्टेट है तो वो निश्चित रूप से प्रधानमंत्री देगा। तो इन सब चीज़ों को सोचना बेकार है, तार्किक रूप से सोचा जाना चाहिए कि नया सेंसस होना है। 51 से आपने सीटें नहीं बढ़ाई हैं और मुझे लगता है कि ये ऐतिहासिक काम भी narendra modi अगले कार्यकाल में निश्चित रूप से कर ही देंगे। 2024 में जो कि निश्चित जान पड़ रहा है उनका तीसरा कार्यकाल, तो बहुत सारी चीजें इसमें बदलती हुई नजर आएंगी। तो देखते हैं क्या होता है। फिलहाल congress जो है <laughs> मंडल से निकली हुई पार्टियों की लाइन पर चल रही है, उनकी उनकी पिच पर बैटिंग कर रही है, OBC के कार्ड को खेलना चाहती है, जबकि वो भूल गई है। राहुल गांधी को तो कुछ पता ही नहीं है कि congress को OBC ने कभी वोट नहीं दिया।
सही बताता हूँ, चौधरी चरण सिंह, लोहिया, जयप्रकाश नारायण, ये सब जो नेता या फिर वाम दल, इन सब के साथ जुड़े रहे हैं OBC, कभी congress के साथ नहीं। congress को तो दलित, मुस्लिम या फिर अपर कास्ट ब्राह्मण, यही उनको वोट करते रहे। पुराने समय से सभी हिंदी भाषी राज्यों में भी यही स्थिति थी और आज वो अजीबोगरीब स्थिति में खड़ी है congress और उसे ये लग रहा है, उसे ही क्या, सारे जितने भी इंडिया अलायंस के दल हैं उन्हें लग रहा है कि यह परिसीमन जब होगा तो हमारे लिए खतरनाक होगा और परिसीमन में जब महिला आरक्षण का मामला होगा तो हम उसका विरोध भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि फिर मोदी ये कहेंगे कि देखिए महिलाओं को आरक्षण ये दिलवाना नहीं चाहते हैं और इसी वजह से इस परिसीमन का विरोध कर रहे हैं, जिसमें कि महिलाओं के सांसदों की संख्या 257 होने जा रही है, जो कि बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम होगा। कुछ क्वेश्चंस लेते हैं और आप लोगों से निवेदन है भाई क्वेश्चंस पूछते रहें। बहुत दिनों के बाद आज क्वेश्चंस का सिलसिला हो रहा है। विष्णु कह रहे हैं कि परिसीमन से BJP को भी महिला उम्मीदवार उम्मीदवार बढ़ाने पड़ेंगे। भाई सबको बढ़ाने पड़ेंगे अगर 33% करना है तो। और मेरा तो मानना है कि राजनीतिक दलों को अपने स्तर पर इसे लागू कर लेना चाहिए, ताकि हम अगर 100 टिकट दे रहे हैं तो उनमें से 30 महिलाओं को देंगे। अगर ऐसा वो पहले से कर लेते तो दिक्कत क्या थी। भगवत वैष्णव कह रहे हैं कि परिसीमन के बाद एक लोकसभा पर दो सांसद रहेंगे, एक महिला एक पुरुष। अरे नहीं, ये ये कोई ये कोई लॉजिक नहीं है। राघव कह रहे हैं कि दक्षिण के राज्यों के साथ बहुत बड़ा धोखा होने वाला है परिसीमन। धोखा की क्या बात है इसमें? अरे भाई जिसकी जितनी साझेदारी उस जितनी हिस्सेदारी उतनी साझेदारी, वो एक कहावत तो है, इसमें गलत क्या है भाई? सन्नी यूएसए से कह रहे हैं कि you always take up serious matters way ahead and give a very detailed and in depth analysis. Usually any other YouTuber don't take up excellent analysis. Thank you Sunny. और सुलेमान कह रहे हैं कि will have to use Duckworth Lewis formula for delimitation. Rajya Sabha में भी सीटें बढ़ेंगी क्या सर? बिल्कुल बढ़ेंगी भाई, राज्यसभा में बढ़ने जा रही हैं, सौ सौ के करीब सीटें बढ़ेंगी वहां पर भी। और सुमन विश्वास करें कि जीडीपी के आधार पर होना चाहिए परिसीमन, ये कैसे हो सकता है भाई? जीडीपी पे कैसे होगा? और निर्मल कह रहे हैं कि कपिल सिब्बल, निर्मल गुप्ता जी कह रहे हैं, शायद निर्मल जी आज शायद मेरठ वाले निर्मल जी जुड़ रहे हैं, कह रहे हैं कि कपिल सिब्बल जो है सच जानते हैं। <laughs> जी गगन कह रहे हैं कि सर आपका आज का विषय काफ़ी मीनिंगफुल है। यार मैं तो मीनिंगफुल ही बनाने की कोशिश करता हूँ और फालतू की बातें नहीं करता हूँ।
मनोज शर्मा कह रहे हैं कि हर्षजी सनी देओल गुरदासपुर से election लड़ रहे हैं क्योंकि बलराम जाखड़ राजस्थान के सीकर लोकसभा से टिकट मांग रहे हैं। सीकर से उनके फादर बलराम जाखड़ भी लड़े थे और सुनील जाखड़ के फादर फादर तो हो सकता है सुनील जाखड़ वहाँ जा रहे हो। वैसे सनी देओल ने खुद मना किया है। राघव कह रहे हैं कि भाई तो जिन्होंने जनसंख्या कम रखी है उन राज्यों को दंडित किया जाएगा। जनसंख्या कम नहीं रखी है, आबादी का बढ़ने का रेशो है ही उसी हिसाब से उनसे उन उन राज्यों का जो एरिया है वो भी छोटा है। देखिए उत्तर प्रदेश और केरल में, उत्तर प्रदेश में चार पांच केरल समा जाएंगे, तो बात ये नहीं है। इन राज्यों में ऐसा नहीं है कि ये छोटे राज्य हैं और बड़ी आबादी है, ये बड़े राज्य हैं, बड़ी आबादी है। ऐसे समझिए ना आप इन चीज़ों को। ये जो जनसंख्या का रेशियो है बढ़ने का वो सारे देश में लगभग एक समान ही है। ऐसा नहीं है कि किसी राज्य में जनसंख्या ज़्यादा बढ़ी है, किसी में कम बढ़ी है, लगभग एक ही प्रोपोर्शन में, एक ही औसत में जनसंख्या बढ़ी है। चलिए देखते हैं क्या होता है। फिलहाल तो हमने कोशिश की कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझाई जाएं टेबल के माध्यम से, फैक्ट्स के माध्यम से। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि चीज़ों को क्लियर किया जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो do it now, और नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, वरना आप मुझसे LIVE नहीं जुड़ पाएंगे। और चैनल को यार कंट्रीब्यूट करते रहें, गूगल पे के माध्यम से, यूपीआई के माध्यम से, बैंकिंग डिटेल्स दी हुई हैं, विदेश में रहते हैं तो पेपाल के माध्यम से। प्लीज़ आप कंटिन्यू कीजिए, हमें सहयोग देते रहिए। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।